CLC Sikar 31 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे CLC के स्थापना दिवस से लेकर आज तक आपकी अपनी CLC एक ही मिशन के तहत काम कर रही है। CLC का सपना हर गांव से डॉक्टर इंजीनियर बने अपना। इसी मिशन के तहत गत दिनों संपूर्ण राजस्थान और हरियाणा में DTSE यानी जिला स्तरीय प्रतिभा खोज परीक्षा का आयोजन किया गया, जिसके सफल पुरस्कार वितरण समारोह के लिए सभी प्रतियोगियों और अभिभावकों का कोटिशः धन्यवाद, हृदय से आभार।
हमने राजस्थान लेवल पे एग्जाम करवाया, 27 फरवरी को एग्जाम हुआ। एग्जाम बहुत से इंस्टीट्यूट करवाते हैं, ऑनलाइन करा लिया, ऑफलाइन करवा लिया, और ऑफलाइन कराने के बाद वो कहते हैं कि हमारे किसी एक शहर में आ जाओ, आपका सम्मान कर दिया जाएगा। हमें कहा नहीं भाई, जिस डिस्ट्रिक्ट का बच्चा, माधोपुर का बच्चा है, वो ना जयपुर आ सकता सम्मानित होने के लिए, ना सीकर आ सकता है, तो क्यों ना उसके घर में उसके डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर जाके किया जाए। गार्जियंस, 29 जिलों पे एग्जाम हुआ, 29 के 29 डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे जाके हम सम्मान कर रहे हैं। शुरुआत आपके हाथ से हुई है, उसका भी लॉजिक है साहब। मैं थोड़ा सा स्पिरिचुअल आदमी हूँ, आपके गणेश जी का प्रसिद्ध मंदिर है अपना, तो मैंने कहा रणथंभौर के गणेश जी के यहाँ शुरुआत करते हैं, इसलिए फिर यहाँ से प्रणाम किया गौरी पुत्र को, और मैंने कहा विधिवत शुरुआत यहाँ से कर देते हैं। ये मेरी लाइफ का एक बड़ा मिशन है, और यूं कहूं कि इस मिशन में हमें गौरीपुत्र गणेश सफलता देंगे कि झोंपड़ी में बैठी किसी खोपड़ी को ढूंढ के लेकर जाए।
इस सुनहरे सफर की सफल शुरुआत सवाई माधोपुर से करने के साथ ही यह कारवां आगे बढ़ता है। राजस्थान के 29 जिलों और हरियाणा के 22 जिलों में सेमिनार का आयोजन इंजीनियर श्रवण CLC के नेतृत्व में 25-25 लोगों की दो टीमें 13,000 से अधिक किलोमीटर की यात्रा के साथ 80,000 प्रतिभाओं का सम्मान, सेलेक्टेड CLC का सम्मान, अभिभावकों का सम्मान तथा शिक्षक गणों का सम्मान किया गया। CLC के संस्कारों की खुशबू किस कदर बिखरी है, इसका अंदाजा अभिभावकों की जुबानी के आधार पर लगाया जा सकता है।
नगरी में मैंने देखा कि भाई यहाँ पे शिक्षा नगरी में कौन सी संस्था अच्छी है, उसके लिए मैंने कई बड़े बिजनेसमैन से भी जानकारी या किसी से नहीं ली। मैंने एक छोटे से चाय वाले से ब-, बात की, वहाँ पे रुका, चाय पी। मैं यार यहाँ पे एक बच्चे को पढ़ाना है, कैसे क्या रहेगा? उन्होंने जी पढ़ाना है या ऐसो आराम दिलाना है? मैं जी पढ़ाना है, ऐसो आराम तो हमारे घर पे ही है। तो फिर उन्होंने बोला तो जी आपके पास एक ही विकल्प है पढ़ाने के लिए, आप CLC ज्वाइन करें और जाके देखें।
वहाँ पे जाने के बाद ऐसा लगा कि जैसे घर में ही हैं। शिक्षा, संस्कार, सफलता, सुरक्षा, सारी बातें हैं वहाँ पे। और मैं सभी भाइयों को एक बात की जानकारी दे देता हूँ, एक ही गांव से 23 बच्चे हैं आज वहाँ पे।
मेरे दो बच्चे इनके यहाँ संस्थान में पढ़ते थे और दोनों बच्चे एक तो दिल्ली के अंदर है, इसमें अंबेडकर कॉलेज के अंदर, और एक पुणे के अंदर करा दी। और तीसरी बच्ची है, मैंने उसको भी वहीं डाला हुआ है और उसका भी हंड्रेड परसेंट मैं लिख के दे सकता हूँ, उसका भी श्योर ही होगा जी।
भालेरी से है। अब बच्चा कहाँ आपका, क्या कर रहा है? आईआईटी। आपका बच्चा पास आउट, ताले बजाए जोरदार। फिर से कहता हूं साहब, CLC ये है, जिस मां को आईआईटी आईआईटी में कोई फर्क नहीं पता है, आपका बेटा आईआईटी में है, ये CLC है। कुछ
मेरी पोती ग्यारहवीं से फाउंडेशन में हमने डाली थी वहाँ पर, लेकिन वहाँ जाने के बावजूद हमको कोई दिक्कत नहीं हुई और CLC का जो वातावरण था हमको इतना पसंद आया कि बहुत ही बढ़िया पसंद आया। और इनका हमारी तरफ से बार बार मैं धन्यवाद करता हूँ।
और ये एक ऐसी संस्था है सर, मैं आपको सबको कहना चाहती हूँ कि इसी संस्था से सारी SIKAR की संस्थाएं बनी हैं। ये CLC, CLC Sikar को मैं बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आज मुझे इस स्टेज पे आने का मौका मिला। सर ये गलती मत करिए, अपने बच्चे को पढ़ाना हो तो CLC में पढ़ाना। Thank you sir.
यह है CLC के अभिभावकों का CLC पर विश्वास। इसी विश्वास की देन है कि आज CLC का सिलेक्शन रेशियो हर साल बढ़ता जा रहा है। CLC की सफलता की कहानी आओ सुनाते हैं सिलेक्टेड सीएलसीएंस की जुबानी।
मेरा नाम अभिषेक ढाका है और मैं झुंझुनू का रहने वाला हूँ और अभी मैं R N T second year में हूँ। और मैंने CLC में एक साल तैयारी की थी और उसके बाद मेरा NEET का स्कोर था 635। और CLC में रहने के सबसे जो बढ़िया मेरे को मतलब पॉजिटिव लगा वो था कि CLC में कैंप लेता था मैं। सीधी सी बात है, सिलेक्शन के लिए कैंप बहुत ज़रूरी थे CLC. और रहने का माहौल CLC का बहुत अच्छा है। हॉस्टल लोग जो वहाँ का टाइमिंग है, शेड्यूल है, उसके बारे में बॉस ने आपको बताया ही होगा।
तो ग्यारहवीं क्लास में मैं CLC आया था और मैं, मैंने बारहवीं में बी बिल्डिंग ज्वाइन किया था। और मैं के पी आई में मैं दोनों स्टेज क्वालिफाइड हूँ और एम्स में भी मेरी 76 रैंक थी कैटेगरी। और एस, अब बारहवीं के छात्र S M S medical college Jaipur में हूँ और ये मेरी सिस्टर है और ये 21 बैच में इस बार सेलेक्ट हुई है रतलाम मेडिकल कॉलेज में।
कितने बहन भाई हो? कितने बहन भाई हो? तीन बहन भाई हो। पापा क्या करते हैं?
सर मेरे पापा सीनियर एओ हैं एजी ऑफिस में।
मतलब कज़न है।
कहाँ रहते हो आप लोग?
सर जयपुर में।
क्या बात है, तो सेट हो गए, बढ़िया, थैंक यू,
मेरा नाम खुशी है और मैं अजमेर की हूँ। मेरे को बस ये बोलना है कि इतनी बार मतलब जो मेरे रिपोर्ट कार्ड है ना, जो CLC में निकलती, वो मेरे मम्मी पापा ने इतनी नहीं देखी होगी जितनी बॉस ने और मेरे टीचर्स ने देखी होगी। मैं हर हफ्ते पहुंच जाती थी कि देखो इसको मतलब मेरे मार्क्स ऊपर नीचे हो रहे हैं, सही करो, और वो मेरे को बहुत बताते कि इन सर के पास जाओ, ये बताएंगे। इतने सपोर्टिव टीचर्स हैं, बहुत ज़्यादा। तो बस बॉस थैंक यू, आपने मेरे पापा का सपना पूरा कर दिया।
थैंक यू बेटू।
मेरा नाम प्रियंका यादव और 2021 में बीकानेर मेडिकल कॉलेज में।
लास्ट, ये वो लड़की है, ये वो गुड़िया है जिसकी रैंक 273 है, काउंसलिंग जो रैंक होती है, 272 पे एसएमएस मिला है, इस पे फाटक बंद हुआ है।
जय सी एल सी माँ की जय। और मेरा नाम हीरालाल मीणा फ्रॉम उदयपुर। और दो मैंने सबसे पहले टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ नवोदय विद्यालय से मोहाली से उदयपुर से की। फिर इसके बाद मैं उदयपुर से कोचिंग की, यहाँ नहीं हुआ। फिर इसके बाद CLC पे भरोसा करके CLC चला गया। वहाँ फर्स्ट ईयर एक ही साल में सिलेक्शन हो गया और आर एन टी में हूँ, अभी सेकेंड ईयर में चल रहा है और मैं CLC का बहुत आभारी हूँ।
सर जय CLC माँ, सुना आपने किसी कोचिंग के साथ माँ लगा हुआ, ये डॉक्टर हैं, ये मेरे कहने से माँ क्यों लगाएंगे?
यह CLC की शिक्षा, संस्कारों और सफलता की खुशबू ही है जो चारों ओर फैल रही है। मैं मेरे निजी अनुभव से कह सकता हूं कि अगर आप मन और आत्मा से शिक्षक होने का फर्ज अदा करते हो तो आपके मान सम्मान में लोग पलक पावने बिछा देते हैं। इस सफर में जिन जिलों, शहरों और गांवों में सेमिनार का आयोजन किया गया, वहां पर हमारी पूरी टीम का पूरे जोश और मान सम्मान से स्वागत किया गया। चाहे वो नागौर का छोटा सा गांव हो, बाड़मेर की धरती हो या हरियाणा की सरजमी, इस तरह का लाड प्यार, मान सम्मान, आशीर्वाद हमें हर जिले में मिला। यह जो मान सम्मान हमें मिला है, इसने हमारे अंदर एक नई ऊर्जा का संचार किया है। हालांकि हम हमारे काम को बहुत जिम्मेदारी के साथ निभा रहे हैं, लेकिन अब आपके लाडलों के सपने को साकार करने के लिए और जोश और जुनून से लगेंगे। इसी के साथ इस सुनहरे सफर का समाहार होता है राजस्थान के राजसमंद जिले से।
आप सब जानते हैं कि 27 फरवरी को आपके अपने CLC ने राजस्थान के 29 डिस्ट्रिक्ट में जिला स्तरीय प्रतिभा खोज प्रतियोगिता एग्जाम करवाई, जिसका पुरस्कार वितरण समारोह हमने हर जिले पे जाके उस जिले के बच्चों को सम्मानित करने का फैसला किया और इसका कारवां हमने शुरू किया था 5 मार्च से। आज ये 29वां जिला है। राजस्थान के 29 जिलों में हर जिले में मैं खुद जाके पूरी टीम के साथ जाकर वहां के बच्चों का सम्मान कर रहे हैं। ये अपने आप में संस्था के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है।
प्रतिभाओं को तलाश कर तराशने का यह महाअभियान आगे भी जारी रहेगा। हर गांव ढाणी के गुदड़ी के लालों को डॉक्टर इंजीनियर बनाने का सफर आगे भी जारी रहेगा। इसी की तरह संस्कारों की खुशबू शिक्षा के साथ फैलाते रहेंगे। इसी तरह सफलता के सपने संस्कारों के साथ साकार करते रहेंगे। जय जय CLC, विजय CLC.